जाता है हर तूफान, बवंडर भी रुक जाते हैं। और जब हौसलों में हो जान तो पर्वत भी झुक जाते हैं। साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम मस्त चल रही, बढ़िया वाली चल रही। एक बार कमेंट करके बता दें, क्या मेरी आवाज एकदम बढ़िया आ रही, अच्छी आ रही? किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो रही है? और आप भी गणित सीखना चाहते हो ना, रियल में सीखना चाहते हो ना, तो आप बहुत अच्छी जगह आ चुके हो। एकदम जीरो से यहाँ पे आपको सिखाया जाएगा, एकदम शून्य से। आप ये समझ लो कि मैथ में जिनको कुछ नहीं आता है, एकदम जीरो से, ये क्लास सिर्फ उन्हीं के लिए है। आप सही जगह आ चुके हो, एकदम जीरो से। आगे सभी जिनकी कामयाबी नहीं रोकी जा सकती है, उनकी बदनामी शुरू कर दी जाती है। इसलिए सावधान रहें, सतर्क रहें और आगे बढ़ते रहें। मेरी आवाज सभी को बढ़िया आ रही है? एक बार यस बोल दें। सब ठीक ठाक है, गुड है एकदम। चलिए, इससे बेसिक कुछ नहीं, जोड़ घटाना गुणा भाग यहाँ पढ़ाया जाएगा। मतलब आप समझ लो एकदम जीरो से जिनको कुछ नहीं आता है उनको। ये मैं सिर्फ फॉर एग्जांपल दिखा रहा हूं कि आपको शुरू यहां से हम करेंगे सिखाने के लिए, बाकी सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं रहेगा कि यही दो चार पांच जोड़ेंगे एलकेजी वाला, नहीं, इसके आगे भी है जनाब यहाँ बहुत कुछ। बीच बीच में इस तरीके के हम आपको दस क्वेश्चन दिखाएंगे। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि जो ये जीरो लेवल वाली बेसिक क्लास चलेगी ना, इसमें शुरू एकदम जीरो से दिखाया जाएगा और लेकिन आपको पहुंचाएंगे हम वहीं जो आप करना चाहते हैं। क्योंकि हमारे यहाँ जो बच्चे क्लास करने वाले हैं वो एसएससी वाले, यूपीएससी वाले, TET, CTET, super TET, DElEd, BEd, BTC, कई कैटेगरी के होते हैं, ठीक है। यूपीएससी के सीसेट देने वाले भी इसमें होते हैं। तो जो हम सिलेबस पढ़ाएंगे वो पूरा एनसीईआरटी बेस्ड होगा। एनसीईआरटी किसी भी बोर्ड से है, किसी भी राज्य से है, कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सबके लिए होगा। ये सब ध्यान से देखिए, ये समझ के चलिए आप कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल तीन सौ साठ अंश होता है ना, तो एसएससी वालों के लिए भी तीन सौ साठ ही होगा, यूपीएससी वालों के लिए भी तीन सौ साठ अंश ही होगा। अगर आप बिहार बोर्ड से हैं तो आपके लिए भी तीन सौ साठ अंश ही होगा, ठीक है। यूपी बोर्ड वालों के लिए भी वही होगा। मेरा ये कहने का तात्पर्य है कि जो कॉन्सेप्ट है वो आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हो, कोई भी एग्जाम देते हो, सबके लिए सेम होता है। तो इस भ्रम में ना रहे कि हमारे लिए है हमारे लिए नहीं है, ठीक है। सभी को मेरी बातें समझ में आ रही? कमेंट सभी का पढ़ूंगा लास्ट के दस मिनट, मैं कोई कमेंट बीच में नहीं लूंगा। क्लास की क्वालिटी बेहतर जानी चाहिए, आपको क्वालिटी मिलनी चाहिए। कमेंट बाद में पढ़ूंगा सबका, सबकी बात सुनूंगा लास्ट के दस मिनट। अगले तीस मिनट आपको हमें देखना है, आधा घंटे गणित सीखना है तो ये सब इसमें रहेगा, ये सब बेसिक है, जो हो रहा है इसमें सब बेसिक है, ठीक। बढ़िया, चले आगे आइए। ये सब इसमें पढ़ाएंगे अलजेब्रा वाला। अगर टू वाई में एक वाई जोड़ेंगे तो क्या होगा, तीन वाई होता है ना, कैसे होता है, क्यों होता है, सब बताएंगे। हम आपको सिर्फ यही दिखा रहे हैं स्टार्टिंग में कि आपको पढ़ाएंगे कहां से। ये इसलिए शुरू कर रहे हैं, फॉर्मेलिटी अदा कर रहे हैं कि आपको ये ना लगे कि हम बहुत हाई फाई पढ़ा रहे हैं, एकदम शून्य से शुरू करेंगे। ये मान के चलते हैं कि मैथ में जिनको कुछ नहीं आता है ये सिर्फ उनके लिए रहेगा।
ये जो बीच बीच में सवाल दिख रहे हैं ना, तीन पांच क्वेश्चन दिखाना, मेरा ये कहना है कि आगे आप ये भी पढ़ेंगे। और कोई भी कंपटीशन का एग्जाम ले लो, ग्यारह से विभाज्यता नियम देखो जरूर आता है, मींस जरूर आता है, ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन कैलकुलेशन करना पड़ेगा और कैलकुलेशन में आपको डिविजिबिलिटी रूल आना चाहिए। अगर आपको डिविजिबिलिटी रूल आता है तो कैलकुलेशन आप कर ले जाएंगे। अनुपात समानुपात आते ही है। इसमें मुझे बताइए, क्या ये चीज कोई ऐसी परीक्षा है जिसमें ना आए अनुपात समानुपात? बताइए, जवाब दीजिए। है ना बिल्कुल बेसिक। अगर हम कहूं कि चार और नौ इसको सरल रूप में लिखिए तो कितना कर पाओगे आप? कुछ कर सकते हो इसमें? हम्म, कर लोगे कि नहीं? एक चीज जानते हो, चाहे इसको ऐसे लिखें या इसको हम चार बटा नौ लिखें या फिर इसको हम चार डिवाइड बाई नाइन लिखें, बात तो एक ही हुई ना। सेंटर गया खराब हुआ है, इस वजह से थोड़ा सा क्वालिटी से आपको कंप्रोमाइज करना पड़ रहा है। मीन्स जो ये अगल बगल दीवार वाल दिख रही, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, सब बढ़िया है, सब सेटअप बहुत अच्छा बना है। चलिए फिर शुरू करते हैं आज की कहानी। आ गए हैं सभी तो। गुणा किसे कहते हैं जानते हैं? गुणा मल्टीपल किसे कहते हैं? आपने गुणा बहुत किया होगा, चार का नौ में गुणा करो छत्तीस हो जाता है, लेकिन कहते किसे? जब किसी एक या एक तो नहीं होगा, जब दो या दो से अधिक बार किसी संख्या को जोड़ा जाए, सेम संख्या को, तो जो मान आता है ना उसको गुणा करने पर भी उतना आता है। जैसे मैंने फोर को अगर यहाँ पर थ्री टाइम जोड़ा तो बारह आया। अगर हम फोर को थ्री टाइम ना जोड़ के फोर को थ्री से मल्टीपल कर दें तभी बारह आता है। जिस संख्या में गुणा करते हैं उसको गुण बोलते हैं और जिससे गुणा करते हैं उसको गुणक बोलते हैं, जो मिलता है उसको गुणनफल बोलते हैं। जानते थे इसको? कमेंट करके बताना। हम्म, चलिए इसको जानते हैं, सब जानते हैं, इसमें कुछ है ही नहीं ज्यादा, तो जानेंगे। किसी के मन में कोई डाउट है तो बताइए, हम चलते हैं टॉपिक पे अपने, बढ़ते हैं आगे। टेबल का ट्रिक भी मैंने बताया है, क्या आप ये सवाल कर लेंगे आठ वाला? बताओ कितने लोग कर लेंगे? थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूं, फिर मैं अब बढ़ता हूं आगे। चलो भाई, सब बढ़िया चल रहा है? आवाज नहीं आ रही क्या? अब वॉइस सही आ रही, मतलब अभी तक नहीं आ रही थी क्या? तो डीके सर भैया कहाँ हो आप? आवाज में कुछ दिक्कत है क्या, या फिर दिक्कत हो रही थी?
चलिए फिर शुरू करते हैं, ठीक है, आ जाओ सभी, आ जाओ फटाफट। बहुपद, एक पद, ये सब पढ़ेंगे। गुणनखंड और गुणक जानते हो? हम्म, बहुपद, एक पद, ये सब पढ़ेंगे। गुणनखंड और गुणक जानते हो? ये सब जानते हैं ना? चलें आइए, ठीक है। कोटिपूरक कोण जानते हैं किसे कहते हैं? बिल्कुल जीरो से हम चलेंगे, इसको थोड़ा सा अगर आप कहो तो बता दें। संपूरक एक चीज होता है संपूरक, एक होता है कोटिपूरक, समझना है यहाँ पे। संपूरक और एक होता है कोटिपूरक। देखो संपूरक से समकोण भी होता है और समकोण चूंकि 90 का होता है तो संपूरक पे हम 90 नहीं लिखेंगे, हम 180 और इस पे क्या 90, ये आंसर नहीं है, मतलब समझना। अगर किसी भी कोण का कोटिपूरक कोण निकालना है तो उसको हम 90 से घटाते हैं बस। जैसे अगर हम कहें कि 45 अंश का कोटिपूरक कोण क्या है तो 90 से 45 घटाएंगे तो 45 अंश का कोटिपूरक कोण 45 होगा, ठीक है। अगर हम कहें कि किसका 90 का कोटिपूरक कोण क्या है तो 90 का कोटिपूरक क्या होगा, 90 से 90 घटाओगे जीरो आएगा। हम्म, ठीक है। अगर हम कहें कि 60 का कोटिपूरक कोण क्या है तो आप 90 से 60 को घटाओगे तो 60 का कोटिपूरक कोण 30 होगा। समझ में आया? मतलब उसमें से घटा के उसको फाइंड किया जाता है। सभी मेरी बात समझ पा रहे हो? कोई दिक्कत ना किसी को? बढ़िया है सब ना, एकदम मस्त है, नो डाउट, नो दिक्कत, नो परेशानी। चले आगे, ठीक है। वही संपूरक क्या है? अगर हम कहें कि 135 का संपूरक बताइए तो क्या होगा? 135 का संपूरक आप 180 से 135 घटाओगे तो कितना होगा? 45। यानी 180 का सम, संपूरक कोण क्या होगा? 135, सॉरी 45, 45, 135 का संपूरक 45। समझ में आया? आइए अब जीरो से स्टार्ट करते हैं, एकदम शुरू से, पहले से। चलो भाई, तो ये आपका बैच है PVRstudy ऐप के अंदर, इसका क्लास शुरू हो चुकी है। डेमो अभी आप यूट्यूब पर देखेंगे, और जो बच्चे यूट्यूब पर फ्री चाहते हैं वो विंटर बैच देखें, यूट्यूब पर फ्री आया है, बिल्कुल फ्री, पूरा क्लास होगा विंटर बैच का यूट्यूब पे। चलिए जनाब शुरू करते हैं, इसको कर लेंगे जो दिख रहा है सामने। डीके सर आप हैं ना कमेंट में? आप हैं तो कमेंट देखते रहिए बिल्कुल, ठीक है, सावधान रहिए, मतलब अगर कुछ गड़बड़ हो तो मुझे जरूर बताइएगा, आप ही की जिम्मेदारी है सब। चलिए इनको जोड़ेंगे, कितना होगा? 7 2 9, सभी को पता है, इसमें कुछ नया है ही नहीं है। हम्म, 6 1 7, इससे ज्यादा बेसिक और क्या हो सकता है? इससे ज्यादा बेसिक कुछ होगा ही नहीं। हम्म, उनको देख के जो घबरा गए इसको भी पढ़ेंगे उसी में, इसलिए दिखा दिया कि आपको ये ना लगे कि हम एलकेजी को पढ़ा रहे हैं। एक आयत की लंबाई 4 सेंटीमीटर है, उसकी चौड़ाई 2.5 सेंटीमीटर है, तो परिमाप क्या होगा? परिमाप क्या होता है जानते हो? चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। तो परिमाप का सूत्र होता है two into L plus B, two into L plus B, ठीक है। तो 2 गुणे एल प्लस बी दोनों जोड़ दो, कितना हो जाएगा? साढ़े छह, साढ़े छह दूना तेरह होगा ना, तो 13 सेंटीमीटर होगा।
बताऊंगा जब टाइम आएगा, तो अभी इसको चलिए। तीन में एक जोड़ेंगे चार, सात में दो जोड़ेंगे नौ, सभी जोड़ लोगे। तीन में दो जोड़ेंगे पांच और सात चार ग्यारह। इसको करके बताओ कितना आएगा, चलो जल्दी से फास्ट। वेरी गुड। रात के नौ बजे भी मैं ये बैच चलाऊंगा, अभी रात नौ बजे भी बच्चे इसको देखेंगे। हम्म, जो बार बार कमेंट कर रहा है एक ही चीज को, उनको भाई हाइड करते जाइए थोड़ा थोड़ा। चलिए, बीच में आवाज गड़बड़ हुई थी क्या? ये भी इसी में पढ़ेंगे, उसको जोड़ने की प्रक्रिया खत्म करने के बाद इसको देखिए, ये भी पढ़ेंगे। समानुपाती अनुपाती भी अभी आगे पढ़ाऊंगा, क्योंकि पहली क्लास है इसलिए मैं पहले ये सब पढ़ाऊंगा। आइए इनको कैसे जोड़ेंगे, इनमें लास्ट लास्ट वाले अंक को जोड़ना है। जैसे सात में एक जोड़ना है कितना होगा आठ। इसका मैं ट्रिक वाला तरीका भी बता दूंगा आपको, अगर आप पूरा क्लास देखेंगे अगली एक आध क्लास में, ठीक है। जैसे आप इनका डबल कर दोगे, सात दूना कितना हो जाएगा चौदह, हम्म चौदह होगा ना, बताऊंगा उसको भी बताऊंगा, सब्र रखो। चलो ये जुड़ गया सात एक आठ, और ये चार में दो अड़सठ, कितना हुआ अड़सठ ना, कोई दिक्कत ना किसी को। वैसे इनको जोड़ लेंगे, लास्ट लास्ट अंक, तीन में एक जुड़ेगा चार एंड आठ में एक जुड़ेगा नौ। वैसे इसको भी जोड़ लोगे आप, लास्ट लास्ट का अंक जोड़ो, छह में तीन नौ एंड पांच चार नौ। वैसे इसको भी कर लोगे, कोई दिक्कत ना किसी को। बढ़िया, बता भैया सब अच्छा चल रहा है, एकदम मस्त है, कोई दिक्कत ना किसी को। गरिमा सिंह समझ में आ रहा है? हम्म, नो परेशानी ना। आइए ठीक है, इसको भी कर लेंगे ऐसे, फिर सारणी में जोड़ना, ये तो था पंक्ति वाला, हम्म, रो एंड कॉलम मेथड ना। अब कॉलम मेथड में क्या करोगे, सेवन में वन एट करेंगे, सीधा सीधा एट, फोर में टू सिक्स, ऐसे सब कर लेना, कुछ बड़ा है नहीं इसमें। मैं ये इसलिए लाया हूं कि आपको ना लगे कि हम कुछ छोड़ रहे हैं, ये भी इसी में पढ़ेंगे। मेन तो ये सारे क्वेश्चन है, इस पे मेन टाइम लगेगा ना। बेसिक से ये भी पढ़ाएंगे एकदम जीरो से। साइकिल को सत्ताईस सौ रुपए में बेचा गया, जिससे उसकी दस परसेंट की हानि हुई, तो साइकिल का क्रय मूल्य बताओ। भाई बेचा जो गया इसका, इसको क्या बोलते हैं? हम्म, कोई वस्तु जिस मूल्य पर बेची जाती है उसे क्या बोलते हैं? सेलिंग प्राइस बोलते हैं, विक्रय मूल्य बोलते हैं। ये भी बेसिक में आता है, जीरो लेवल में। कुछ लोग को पता ही नहीं होता है कि विक्रय मूल्य क्या होता है। कोई वस्तु जिस मूल्य पर बेची जाती है उसे विक्रय मूल्य कहते हैं, सेलिंग प्राइस, सीपी, सीपी नहीं एसपी, सॉरी एसपी। कोई वस्तु जिस मूल्य पर खरीदी जाती है उसे क्रय मूल्य बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस। हाँ समझ रहे हो, यानी सीपी। हानि हुई या लाभ हुआ, सत्ताईस सौ में बेचा जिससे उसके दस परसेंट की हानि हुई, तो क्रय मूल्य बताओ। बता लोगे ना? अभी सब पढ़ाएंगे आगे, पढ़ते तो रहो। अभी तो इसका सबका टाइम है क्योंकि स्टार्ट हुआ मैथ अभी। चलो भाई बढ़िया है सब।
हासिल वाला जोड़ घटाना, डीके सर आप देखिए कमेंट क्या कह रहे हैं बच्चे, उनको रिप्लाई करिए। हासिल जिसमें आता है, इनको जोड़ने के बाद कितना होगा, सात तीन दस, दस का एक गिनती इधर लिखेंगे यानी ये जीरो यहाँ रहेगा और जो एक ये बच रहा है इसके खोपड़ी पे आ जाएगा, चुरकी पे, ठीक है, जिसे हासिल बोलते हैं, कैरी। फाइव में टू ऐड करेंगे सेवन और वन कितना हो जाएगा एट, ठीक है। सेवन में फाइव ऐड करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू यहाँ ला के लिख देंगे और जो वन बच रहा है वो यहाँ, वन क्या है कैरी, हासिल ना। चार तीन सात एक आठ, खत्म, कोई दिक्कत ना किसी को, बढ़िया। चलो आगे, नौ में तीन जोड़ेंगे कितना होगा, नौ तीन बारह, बारह का दो, हासिल कितना आया एक, हासिल एक, आठ दो दस और एक कितना हो जाएगा ग्यारह। कोई डाउट ना इसमें? नहीं, बढ़िया। चलो जीरो वाला जोड़ बताओ भाई, जीरो वाला जोड़ क्या होता है, ये कौन सी बीमारी का नाम है? नितिन, गरिमा सिंह मेघवाल, दिव्या, सबका कमेंट आ रहा है। निशा सिंह आ रहा है कमेंट आपका। भाई डीके सर आप यार रिप्लाई करो मेरे भाई, इन लोगों को बताओ ना, ये लोग जो पूछ रहे हैं क्या कर रहे हैं आप, रिप्लाई करिए इन लोगों को। आइए चलिए देखिए, पांच में जीरो जोड़ेंगे तो पांच, कितना, पांच में जीरो जोड़ेंगे तो पांच, तीन में तीन छह एंड सात में जीरो तो सात ही रहेगा। ऐसे आप इनको जोड़ लेंगे। किसी भी संख्या में अगर जीरो को जोड़ते हैं तो वही संख्या आती है, सबको पता है। हम्म, ये क्वेश्चन भी इसी में पढ़ेंगे, बेसिक में ये भी आता है। ऐसा नहीं सिर्फ जोड़ घटाना पढ़ाया जाएगा, पहली क्लास है इसलिए मैं दिखा रहा हूं कि ये सब इसमें पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन बृहत कोण है, रिफ्लेक्स एंगल, बताइए, पता है बृहत कोण क्या होता है, जानते हो? ऐसा एंगल जो 181 से स्टार्ट होता है और 359 तक होता है, यानी 181 से तीन सौ उनसठ अंश तक के सभी कोण बृहत कोण होते हैं। तो इसमें कोई है ऐसा? 182 वाला, सी वाला सही होगा ना। अधिक कोण जानते हो क्या होता है? अधिक कोण जो होता है साथी मेरे, वो 91 से लेकर के 179 तक होता है, यानी हम कह सकते हैं 90 से 180 के बीच का कोण अधिक कोण होता है, 90 से 180 के बीच का, और 91 से लेकर 179 तक का, ठीक है, तक, यह अधिक कोण वाला। न्यून कोण क्या होता है? 189 तक ना, समकोण 90 का होता है, ऋजु कोण 180 का होता है, संपूर्ण कोण 90 का 360 होता है। बस यही है कोण की कहानी, पढ़ेंगे आगे। अलजेब्रा भी पढ़ेंगे। अलजेब्रा में देख रहे हो क्या है, इसमें देख रहे हो क्या है? देखो भाई समझो, एडिशन ऑफ अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, जैसे हम तीन में दो जोड़ देते हैं तो पांच हो जाता है ना, वैसे इसमें नहीं होता है। जैसे देखो अगर हम दो में हम्म, दो में पांच को जोड़ देते हैं तो क्या हो जाता है, सात। वैसे अगर हम दो वाई में पांच यक्स जोड़ें तो ये सात नहीं होगा ना, पॉसिबल नहीं, फिर ये जुड़ेगा नहीं आगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों समान चर नहीं है। अगर हम नौ यक्स वाई में सिर्फ यक्स वाई जोड़ दें तो ये दस यक्स वाई हो जाता है। जानते हो कैसे? क्योंकि ये नौ और इसका गुणांक एक है, कुछ नहीं होता तो एक माना जाता है। ये गुणांक गुणांक जोड़ते हैं तो नौ एक दस एक्स वाई। डन, कोई दिक्कत ना किसी को इतने में, आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। <clears throat> चलो ठीक है, बढ़िया। अगर हम कहें कि नौ यक्स स्क्वायर धन यक्स जोड़ेंगे तो क्या होगा जानते हो? अभी मैं पढ़ा नहीं रहा हूं इसको, सिर्फ आपको दिखा रहा हूं कि ये सब चलेगा। अभी तो मैं आपको जोड़ घटाना गुणा पढ़ा रहा हूं बस, ठीक है जनाब। तो अगर आप भी मैथ के इच्छुक हैं सीखने के तो नंबर आपको अभी दे दूंगा लास्ट में मैं, आप कमेंट करिएगा, अपना नंबर दे दूंगा, आप संपर्क करिए और प्यार से पढ़िए, गणित सिखाने की पूरी गारंटी है। ये नहीं जुड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये सजातीय पद नहीं है, इनकी घात समान नहीं है। लेकिन अगर मैं ऐसा कर देता तो ये जुड़ जाएंगे, सजातीय पद हो गए, नौ चार तेरह एक्स स्क्वायर। जानते हो क्यों? क्योंकि ये सजातीय पद है, गुणांक गुणांक जुड़ जाते हैं। आइए घटाना देखते हैं, जोड़ना देख लिए। इतना तो मैं आपको दिखा रहा था कि जीरो लेवल में हम क्या क्या पढ़ाएंगे, नहीं तो हम आपको सिर्फ चार में दो जोड़ के छह लिखेंगे तो आप कहोगे ये तो यही सब चलेगा क्या। हम्म देखिए सपोर्ट टीम की तरफ से कमेंट आ रहा है, आप लोग उस कमेंट को ध्यान दीजिए, मैं कमेंट नहीं पढ़ पाऊंगा अभी। नो, अभी सपोर्ट टीम की तरफ से कमेंट आ रहा है, उसको देखिए। गुड बच्चा, आओ चलो आगे। इनको घटा लोगे सभी, कोई दिक्कत ना? चलो भाई, तीन में से दो घटाएंगे कितना आएगा, एक। सात में से एक गया छह। इनको भी घटाइए, तीन में से दो घटाएंगे कितना आएगा, एक। आठ में से तीन गया पांच। उसको बता दो कितना आएगा जल्दी से, बता लोगे ना, इसको तो बता ही लोगे। चलो इसमें बता दो फिर, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या ग्यारह से विभाज्य है, बताइए जाने। ये भी जीरो लेवल में पढ़ाऊंगा, बेसिक मैथ में ये भी पढ़ाऊंगा, रूल।
जैसे अगर मैं कहीं अगर ऐसे लिख दिया, यहाँ पे देखना, अगर मैंने कहीं यहाँ पे लिख दिया नौ और अठारह, इसको सरलतम रूप में लिखिए, तो जानते हो आप इसे क्या कर सकते हो प्यारे बच्चा? आप इसे ऐसा लिख सकते हो नौ अठारह, इसको हल करोगे नौ एक कम नौ, नौ दूना अठारह, एक दो आ जाएगा ना, इसे अनुपात में चेंज करोगे वन टू, समझ में आया? यानी नौ अनुपात अठारह को आप सरलतम रूप में करोगे तो वन रेशियो टू आ जाएगा। बिल्कुल जीरो है ये, एकदम जीरो लेवल है। और क्या कह सकते हो इसमें भाई? हाँ, अगर मैं आपको कहूं कि मेरे भाई मेरे यार, आप एक बात बताओ, एक बात बताओ कि छत्तीस रेशियो छप्पन, इसे सरलतम रूप में बदलिए, क्या होगा जानते हो? बताओ। आप एक काम करोगे, छत्तीस बटा छप्पन ऐसे लिखोगे, दोनों का एचसीएफ निकालो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो सकता है? छह होगा, छह से क्या ये डिवाइड होगा? नहीं। नौ होगा, नौ छंग चौवन, नौ चौक छत्तीस है ना, नौ चौक छत्तीस, नौ छंग चौवन, नहीं अठारह होगा ना, फिर क्या होगा यार, जरा सोचो। हाँ, नौ चौक छत्तीस, नौ छंग चौवन, अभी तो और कटेगा यार, अठारह होगा क्या? ये एक मिनट, नौ छंग चौवन है, चौवन है नहीं, छप्पन है, नौ होगा ही नहीं, दो होगा। फिर दो से डिवाइड करोगे अठारह, और दो से करोगे दो दूना चार, दो अठे सोलह, अभी और होगा क्या है, दो नौ अठारह, चौदह, चौदह चौका छप्पन होता है, चार होगा, हाँ चार, इसका एचसीएफ क्या होगा? चार। आप इसे हल करोगे तो कितना आएगा पता है आपको? फोर और फोर्टीन आएगा, फोर और फोर्टीन कितना आएगा? नौ और चौदह। अब ये हल नहीं होगा, समझ में आया? छत्तीस और छप्पन का एचसीएफ करेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो कि चार आएगा, ठीक है, चार के अलावा कुछ नहीं आएगा, चार आएगा। तो ये क्या है? बेसिक मैथ है, जीरो लेवल है ये, ये जीरो लेवल है जनाब, जो अभी आप देख रहे हो जीरो लेवल है बेसिक मैथ, इसी में ये सब पढ़ेंगे। और जिनको भी पढ़ना है क्लास को पूरा देखना है, बीच में छोड़ के नहीं जाना है, पूरा अंत तक देखना है, एंड तक देखना है एकदम। कोई डाउट है, कोई सवाल है पूछिए, निसंकोच पूछिए। अभी लास्ट में सबका कमेंट देखूंगा। चलो इसको बताओ, बारह अठारह का सरलतम रूप बताओ, बता लेंगे। अभी कैमरा आ जाएगा एक दो दिन में बनके, कैमरा गया सर्विस सेंटर, उसके बाद आपका ये क्वालिटी और बेहतर होगा एकदम मस्त। चलो बारह अठारह का सरलतम रूप, इसे हम बारह बटा अठारह भी लिख सकते हैं। दोनों का एचसीएफ निकालेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो कि छह होगा, तो छह दूना बारह, छह त्रिक अठारह, सो ये टू अपान थ्री आएगा। इसको रेशियो में चेंज करोगे तो टू अनुपात तीन हो जाएगा, बस खत्म।
ठीक है, आगे बढ़े, चलिए सात नंबर बताइए कितना होगा। जोड़ घटाना गुणा भाग मुझे लगता है खत्म हो गया क्या? भाग बताऊंगा अगली क्लास में, भाग में ग्यारह प्रकार की भाग होती है। ठीक है, क्या दिक्कत है बैलूम में? क्या दिक्कत है बैलूम में? आवाज आ तो रही ना? डीके सर क्या नेटवर्क इशू हो जा रहा बता रहे हैं भाई, आप आवाज सुनते रहिए, आपकी तरफ आवाज आ रही ना सर? टेक्निकल टीम वाले ध्यान दीजिए, ये मत कहिए बच्चों को कि नेटवर्क इशू है ये वो। अगर कोई इशू होता तो मुझे बताइए आप, बिल्कुल भी इधर कोई इशू नहीं नेटवर्क का हमारी तरफ, ठीक है। हमारी तरफ नेटवर्क में कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारे टेक्निकल टीम जो कमेंट वगैरह देख रहे हैं वो बिल्कुल ध्यान दें यहाँ पे जो है कि कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है तो हमें जरूर बताएं तुरंत। चलिए आगे, 250 कह रहा है कि 1000 का कितना परसेंट है बताइए। जोड़ घटाना तो मैं बता ही रहा हूं, लेकिन ये भी इसी का हिस्सा है बेसिक मैथ में। कैसे जानते हैं पता है? कह रहा है कि 250 1000 का कितना परसेंट है। हम मानेंगे क्या, मैथ में बहुत माना जाता है, माना कि 1000 का यक्स परसेंट है कितना, 250। ऐसे हल कर लेंगे, का मतलब गुणा परसेंट हटाएंगे 100 से भाग बराबर 250, ऐसे हल कर लेंगे, दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, दस यक्स एक बटा दो सौ पचास। तिरछा गुणा करेंगे आप तो यक्स बराबर कितना आएगा, 250 बटा दस बराबर 25। कितना परसेंट है, 25% है ना। कितना अच्छा, कितना आसान है, छाप लो भाई। चलो सभी को सब बढ़िया आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, अच्छा है। अभी क्वालिटी जो थोड़ा बहुत चमक रहा है हल्का फुल्का वो और बेहतर हो जाएगा, डोंट वरी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कैमरा वाले ने झलवा दिया लंबा यार, क्या ही कहूं मैं, समझने लायक तो दिख रहा है वैसे, ऐसी बात नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं। चलिए जीरो से घटाना, पहली क्लास है, मत भूलना पहली क्लास है, तो पहली क्लास में हम यही सब पढ़ाते हैं। वो बीच बीच में एक आठ ही रखा हूँ क्वेश्चन आपको समझाने के लिए। घटाते हैं जब किसी भी संख्या को जीरो में से नहीं घटता है, बगल से उधार लेते हैं पड़ोसी से, है ना, बिल्कुल बेसिक तरीका है। आगे अभी इसमें मैं आप ट्रिक भी बताऊंगा, दोनों मिला करके पूरा क्लास आप देखोगे तब नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। इसमें से उधार जाएगा दस बनेगा, दस में से तीन गया कितना, सात, ठीक। इसमें से चूंकि एक उधार गया था चार बचा है, चार में से दो गया दो, खत्म, कोई परेशानी नहीं। आगे बढ़े, इसमें से आप जीरो में से घटाएंगे नहीं घटेगा, बगल से उधार लेंगे दस, दस में से दो गया आठ, ये उधार दिया था सात बचा, सात में से तीन गया चार, खत्म। ऐसे कर लेंगे आप, कोई बड़ी बात तो है नहीं, यही तो बेसिक है, यही तो जीरो लेवल है, है ना।
चलिए आगे बढ़े, आइए साथियों, जो अभी नया बैच आ रहा है इसका आप पूरा कंप्लीट क्लास आप फ्री भी देख सकते हैं। इसके लिए आप एक फीडबैक का वीडियो बना के हमें जरूर भेजें, ऐसे फोन लेकर के सामने करके ऐसे वीडियो बनाएं कि आपको क्लास के बारे में क्या कहना है, हमारी क्लास के बारे में कोई कमी है, कोई सुझाव है, कोई शिकायत है तो उसे हमें जरूर बताएं। ठीक है, फोन सीधा करके एक मिनट का वीडियो बना के भेजें, आपको इसमें सिक्स नाइन नाइन तक का इनाम या फ्री कोर्स दोनों मिल सकता है। ठीक है, शून्य में से किसी भी संख्या को घटाना। चलो देखो, पांच में से जीरो जाएगा तो पांच, पांच में से जीरो जाएगा कितना पांच, नौ में से तीन गया छह, ठीक, पंद्रह में से सात गया आठ, इसमें से एक उधार गया था एक बचा, एक में से जीरो गया एक, खत्म, चार में से तीन गया एक, ऐसे आगे भी दो में से एक गया एक, तीन में से जीरो गया तीन, आठ में से तीन गया पांच। कोई परेशानी नहीं किसी को ना? हम्म, बढ़िया समझ में आ रहा है ना? आइए इसको घटा लेंगे, बढ़िया होमवर्क है। ठीक है, गुणा किसे कहते हैं जानते हो? गुणा किसे कहते हैं जरा देखिए परिभाषा समझिए। कह रहे किसी एक अंक या संख्या को उसी अंक या संख्या में दो या दो से अधिक बार जोड़ने की क्रिया को गुणा कहते हैं। किसी अंक या संख्या में उसी अंक या संख्या को दो या दो से अधिक बार अगर जोड़ते हैं तो ऐसी प्रक्रिया गुणा कहलाती है। जैसे चार में हमने तीन बार जोड़ा चार को तो बारह हुआ ना, या फिर चार को हम तीन से गुणा करें तभी बारह होगा। तो जिस संख्या में गुणा करते हैं उसको गुण बोलते हैं और जिससे गुणा करते हैं उसको गुणक बोलते हैं, और जितना आता है उसको गुणनफल बोलते हैं। बढ़िया, चलें आगे। आइए ये प्यार से देखें, आप इस चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें, राजकुमार यादव सर मैथ्स, इस पर आपको पूरा क्लास सिस्टमेटिक वे में मिलेगी। एक चीज ध्यान दीजिए, गुण और गुणक का क्रम परिवर्तन करने से गुणनफल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। कैसे, जरा देखना। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने गुणा किया फोर्टीन का फाइव में, तो चौदह पंचे सत्तर होता है। अगर हम पांच को गुणा चौदह में करें तब भी सत्तर होगा। यहां पर देखिए मैंने क्रम परिवर्तन किया, चौदह को इधर किया, पांच को उधर, तब भी सत्तर आया, चौदह को उधर कर दिया, पांच को उधर, तब भी सत्तर आया। यानी इनका चेंजिंग करने से सीरियल कोई फर्क नहीं पड़ता है।
किसी संख्या को शून्य से या किसी संख्या में शून्य से गुणा करने पर मान हमेशा शून्य आता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने सात को ज़ीरो से गुणा किया तो क्या आएगा? ज़ीरो। अगर मैं एक सौ ऐसे इसको बारह सौ नब्बे को ज़ीरो से गुणा करूँ, ज़ीरो आएगा। अगर हम ज़ीरो से पंद्रह सौ तीन को गुणा करें तब भी ज़ीरो आएगा। कहने का मतलब आप किसी भी संख्या में या किसी भी संख्या से अगर ज़ीरो का गुणा करते हैं तो हमेशा ज़ीरो आता है। बढ़िया। एक अंक का गुणा करना देखें, वो तो गुणा का नियम था, सिंपल वाला तरीका था, ट्रिक था। देखो यहाँ पे सात में तीन का गुणा करेंगे, सात तीन इक्कीस, पांच चौक बीस और आठ चौक बत्तीस। बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को, सब अच्छा है। वैसे इनको भी कर लेंगे एक एक अंक का, दो तिहाई छह एंड दो नौ अठारह। इधर भी कर लीजिए, तीन दूना छह एंड तीन चौक बारह, ऐसे सब कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। बढ़िया। आइए जनाब आगे बढ़ते हैं। चलिए हासिल वाला गुणा, इसमें हासिल बचेगा कैरी, कैसे जरा देखना समझना। जैसे सात का पांच में गुणा करेंगे, आप सभी को टेबल आता है, सात पच्चीस पैंतीस, पैंतीस का ऐसे पांच होता है। हम्म इसका जो लास्ट वाला डिजिट फाइव है वो यहाँ लिखते हैं, आप समझना। जो इसका थ्री बच रहा था दूसरा वाला, वो बन गया कैरी, इसके खोपड़ी पर आ जाएगा। अब ये सात का नौ में गुणा करेंगे, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, नौ सौ तिरसठ, तिरसठ में तीन जोड़ेंगे, तिरसठ तीन छाछठ, खत्म। इनको मिटाते चलेंगे बीच में, जहां भी लिखे उनको मिटा देंगे। बढ़िया। चार का छह में गुणा करेंगे, चार छंग चौबीस, चौबीस का यहाँ चार लिखोगे, हासिल कितना आएगा दो। अब ये दो इसके खोपड़ी पे लिख दो, ठीक है। अब चार अठे बत्तीस, बत्तीस दो चौंतीस, कितना आएगा? बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को। ऐसे उसको भी कर लेंगे उधर वाला। ये बिल्कुल जीरो लेवल गणित है, एकदम सुनने वाली, इसको भी पढ़ेंगे आगे। टेबल का ट्रिक आप जानते हो, पहाड़ा याद करने का ट्रिक। क्या आपको पहाड़ा याद है? कितने तक याद है मुझे बताओ, कितने तक याद है? जैसे मान लीजिए मैं सत्रह का पहाड़ा लिखना चाहूं, मुझे पहाड़ा याद नहीं है, अधिकतर बच्चों को याद नहीं होता है। बताओ भाई, याद है पहाड़ा? हम्म, खोपड़ी पे लिख देते हैं तो उसमें क्या गड़बड़, खोपड़ी मतलब उसके ऊपर चुरकी पे, समझ रहे हो? चलो नयना समझ में आ रहा है? गरिमा सिंह, मोहम्मद अफ, अफसर, शिवानी, लौकुश, भूपेश, सभी को आ रहा है? चल भाई देखो अब सत्रह का टेबल हमें मान लो नहीं आता, अठारह उन्नीस बहुत से बच्चों को नहीं आता, हम आपको ट्रिक बताएंगे कैसे याद करें, मतलब बनाएं कैसे, याद नहीं करना, रटना नहीं है, बनाएं कैसे। देखो समझो यहाँ पे सबसे पहले गिनती लिख लेंगे, one two three four five six, मतलब इसका पहाड़ा लिख लेंगे एक प्रकार से वन का पहाड़ा, सभी जानते हो वन का। अब इसका पहाड़ा लिखेंगे सेवन का, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा सेवन फाइव जा सात छंग बयालीस, सात सता उनचास, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन टेन जा सेवेंटी। हो गया? समझना, गणित में कभी भूलोगे नहीं इसको। स्टार्टिंग के प्यारे मेरे बच्चों, आप एक काम करोगे, शुरू के दो अंक जोड़ोगे, ये दो अंक जोड़ो, इनको ऐसे लिख दो, सत्रह एकम सत्रह, इनको दो अंक जोड़ो, दो एक में तीन, कितना होगा तीन, और ये चार लिख दो, तीन चौ चौंतीस, इनके दो अंक जोड़िए, तीन दो पांच और एक इक्यावन, इनके दो अंक जोड़िए, चार दो छह और आठ अड़सठ, इनके दो अंक जोड़िए शुरू के, तो पांच तीन आठ और पांच पचासी, इनके शुरू के दो अंक जोड़िए, छह चार दस और जीरो एक सौ दो, सात चार ग्यारह, शुरू के दो अंक जोड़िए, आठ पांच तेरह, आठ पांच तेरह और छह, शुरू के दो अंक जोड़ेंगे तो नौ छह पंद्रह और लास्ट में तीन, शुरू के दो अंक जोड़िए, बताइए हो गया ना टेबल, सत्रह का पहाड़ा पूरा आ गया कि नहीं बोलो, किसी को कोई दिक्कत तो बता दो मुझे, नहीं ना? हम्म PVRstudy टीम के सपोर्ट जी, आप भाई नंबर कमेंट करो ना, कमेंट में नंबर कहाँ लिख रहे हो आप? आप नंबर तो कमेंट करिए मिस्टर, तभी तो ये लोग संपर्क करेंगे। हम्म नहीं लास्ट तक जुड़े रहेंगे तो मैं नंबर खुद दूंगा। ये उन्नीस का टेबल का ट्रिक है। सुन रहे हैं मिस्टर मेरी आवाज? तो जवाब दिया करिए प्लीज, रिक्वेस्ट है, आप जवाब दिया करिए। कमेंट आप रिप्लाई करेंगे तो फिर जवाब देना पड़ेगा ना, तभी तो हम जानेंगे कि आप जुड़े हो। ये क्वेश्चन भी इसी में पढ़ेंगे। कह रहा पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, तो पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी, पिता और पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। बता लोगे जरा? इसमें मैं आपको थोड़ा सा बताऊं हिंट्स। कह रहा पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, तो पहले किसकी आयु मानोगे, पिता की या पुत्र की, पहले ये बताओ। ऑप्शन नंबर ए पहले पिता की आयु मानेंगे, ऑप्शन नंबर बी पहले पुत्र की मानेंगे। ए या बी में कमेंट करो कौन सा, बताइए।
कौन सी उम्र पहले मानोगे, पिता या पुत्र की? देखिए गरिमा का आंसर आ गया, भूपेश का आ गया, लोकुश का आ गया, लेकिन हमारे डी के मिस्टर नहीं कमेंट कर रहे हैं। किसका आ रहा है, क्या आ रहा है, ये कुछ नहीं बता रहे। इनसे मैं पूछ रहा हूँ नंबर दीजिए, लेकिन इनको सुनाई नहीं पड़ रहा है। मैं जाऊंगा पास में तो कहेंगे हम सब सुन रहे थे, मतलब बच्चे सुन रहे हैं, मेरी आवाज नहीं सुन रहे हैं। चलिए ठीक है, अभी मिलता हूं इनसे। आगे चलें, कोई दिक्कत नहीं। दो बज के छत्तीस मिनट पे लगभग। हम्म, मैं इनसे पूछा था, इसको लिखता हूं, इनसे मैं जवाब मांगूंगा। चलिए आगे, ठीक है ठीक है सर, मैं आपसे पूछता हूं, अभी आता हूं। एक बहुपद के वह पद जिनमें समान चर या एक से अधिक चर हो, हम्म, समान घातांक हो, उन्हें सजातीय पद कहते हैं। यहाँ पे सजातीय विजातीय के बारे में पढ़ाएंगे आगे, ठीक है। अलजेब्रा वाला पार्ट होगा, समझ रहे हो ना। सजातीय विजातीय भी आगे पढ़ाएंगे, ठीक, ये सब पढ़ाएंगे भी। ये कोट पूरक कोण वाला शायद बता दिया था ना मैं अभी स्टार्टिंग बताया था ना, संपूरक कोट पूरक। हाँ, बृहत कोण बताइए, इसमें कौन बृहत कोण है? कौन बृहत कोण है बताइए, जवाब दीजिए। ठीक है, बृहत कोण अभी मैं बताया था, जस्ट पहले बताया था। ऐसा एंगल जो 181 से ऊपर हो, 181 से ऊपर हो और 359 से नीचे हो, यानी ये, ठीक है। टेक्निकल भैया सो जाते हैं थोड़ा थोड़ा देर, इनको नींद आ जाती है ना, तो ये इसलिए रिप्लाई नहीं करते हैं। बच्चे रिप्लाई कर देते हैं, सब जान जाते हैं, दुनिया जान जाती है, ये थोड़ा सो जाते हैं बीच बीच में। फिर मैं इनको बोलता भी हूँ तो कहते हैं नहीं हम तो देख रहे थे बिल्कुल आंखें गड़ा के, बस आप बोले नहीं मुझे। मैं इनको सात बार बोलता हूँ, चाहे उसमें चार बार गरिया भी दूं तो कोई दिक्कत नहीं है, जान नहीं पाएंगे। मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी होती है किसमें बताइए? ये और है और नहीं है। मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी होती है किसमें होती है बताइए? आयत में, वर्ग में, वृत्त में, त्रिभुज में, किसमें होती है? माना कि मैं जीरो लेवल पढ़ा रहा हूं, जोड़ घटाना गुणा भाग, आज पहली क्लास है, लेकिन आगे ये सब पढ़ेंगे, मैं आपको यही दिखा रहा हूं, ये सब कुछ बेसिक में पढ़ाएंगे, यानी सारा बेसिक कंसेप्ट सिखाएंगे मैथ का जितना भी होता है आपको, ठीक है।
मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी, भाई साहब चारों ओर अगर बात करें तो सिर्फ वृत्त में होगा मेरे हिसाब से, हाँ आयत में तो नहीं होगा। आयत में कैसे होगा? अगर ऐसे आयत मैंने बना लिया और मध्य बिंदु कहीं रख लिया तो चारों ओर समान दूरी कैसे होगा इसमें? इधर जितनी दूरी होगी इधर उतनी थोड़ी होगी, नहीं होगी ना सब तरफ। हम्म बढ़िया। ये बताइए बारह नंबर में कह रहा है कि माइनस वन और वन के बीच कितनी परिमेय संख्या प्राप्त की जा सकती है। जिनको लगता है कि बारह नंबर में साथी मेरे जीरो है आंसर, वो कमेंट में करेंगे बारह बी। जिनको लगता है नाइन है वो कमेंट में लिखेंगे बारह सी। जिनको एक लगता है वो बारह ए। बताओ क्वेश्चन नंबर के साथ। चलो भाई फटाफट रेडी। संध्या देवी, हाँ अतुल कमेंट आ रहा आपका, सिमरन वेरी गुड, गरिमा, नैना, मोहित, पंकज, शोभित, प्रियांशी। तो अनंत होता है किन्हीं भी दो रेशनल नंबर के बीच में इनफाइनाइट रेशनल नंबर होती है, इसका जवाब क्या हो जाएगा? अनंत। सो ऑप्शन नंबर डी होगा, ट्वेल्व में डी। कौन सा? डी नंबर। थर्टीन नंबर भी है क्या? ये सब पढ़ाऊंगा जनाब, अभी डिविजिबिलिटी रूल आगे पढ़ते तो जाओ। अभी आप कहाँ पढ़ रहे हो? अभी जीरो लेवल जोड़ घटाना ही थोड़ी पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे बिल्कुल जीरो से, एकदम मस्त तरीके से। ठीक है भैया। हम्म देखो बहुत अच्छा ट्रिक है ये, अभी आगे पढ़ोगे। कोई संख्या सात से विभाजित होती है जानते हो? अगर किसी भी संख्या में तीन अंकों की संख्या को लगातार दो बार रिपीट कर दें वो सात से जरूर विभाजित होगी, तुम्हें कुछ नहीं करना है। जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया एक सौ अट्ठाईस, ये तीन अंक की संख्या है ना, इसको एक बार फिर लिख दो बस, ये सात से पूरी तरह विभाजित है, जीरो से फल आएगा, भाग करके देख लेना। मुझे लगता है सबसे अच्छा तो व्हाइट बैकग्राउंड पे लिखो तो बढ़िया दिखता है, कोई लफड़ा नहीं आगे चमक दमक होने का। मैं कल से व्हाइट पे ही लिखूंगा ना, व्हाइट पे लिखो तो बैकग्राउंड का कुछ परछाई वरछाई नहीं आती है, झंझट नहीं करना पड़ता कुछ। हम्म कोई भी ले लो, मान लो मैंने छह सात नौ ले लिया, अगर इसको दो बार लिख दें एक बार और, बस अब इनको आप सात से भाग कर लो, जीरो से फल आएगा, आएगा ना। ये ट्रिक है, मतलब एक प्रकार से आपके लिए कॉन्सेप्ट है, इसमें कुछ बेसिक नहीं ना कोई ट्रिक है, आपको पता होना चाहिए। जब जीरो लेवल बेसिक मैथ में आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको सब कुछ पढ़ाऊंगा एकदम अच्छे से ढंग से। याद रहे कि ये सब बेसिक होगा, सिर्फ कंपटीशन लेवल का नहीं होगा। मींस इसमें से कंपटीशन के आपके बहुत सारे क्वेश्चन मैच करेंगे, लेकिन मैं तो कोई दावा नहीं करता कि इसी में से पेपर निकल जाएगा, क्योंकि उसका सिलेबस आपको अलग से पढ़ना होगा, अलग अलग परीक्षा के अकॉर्डिंग। लेकिन ये जो मैं पढ़ाऊंगा ये सब परीक्षा में आएगा, कोई ऐसा एग्जाम नहीं जिसमें आपके ये काम ना आए, सबके लिए।
दो अंक की संख्या अगर कोई है और उसको लगातार अगर हम तीन बार लिख दें तो वो भी सात से पूरी तरह डिवाइड होती है। जैसे पैंतालीस है, इसको लगातार तीन बार लिख दो, ये तीन बार, अब ये पूरी संख्या भी सात से डिवाइड है। इतना ही नहीं, ये संख्या सात से तीन से तेरह और सैंतीस सबसे डिवाइड है। भाग करके देखो एक बार, चाहे करके देख लेना कैलकुलेटर से, गलत होगा तो मुझे बता देना। अगर इस संख्या को आप तीन से डिवाइड करोगे, तेरह से, सैंतीस से या सात से, सबसे डिवाइड होगी, जीरो शेषफल आएगा, कैलकुलेटर में कर लेना। हम्म, इसको भी देख लो। और ये संख्या भी ग्यारह, तेरह व एक सौ एक से डिवाइड होगी। ऐसा नहीं कि सिर्फ सात से ही डिवाइड है, ये सात के अलावा ग्यारह से, तेरह से और एक सौ एक से है ना। कितनी काम की चीज, एक बार लाइक करो फट से और कैलकुलेटर से करके देख लेना एक बार। अगर नहीं यकीन हो तो एक बार कैलकुलेटर में कर लेना और फिर मुझे बताना। स्क्रीनशॉट ले लो इसका जल्दी से, बहुत काम की चीज है, जल्दी मिलेगा नहीं कहीं। ले लो स्क्रीनशॉट, हो गया। इसके बाद इसमें रोमन अंक भी आप पढ़ोगे बेसिक में ही, बेसिक में आप रोमन अंक भी पढ़ोगे। हम्म, सभी को समझ में आ रहा है ना? हम्म, रोमन अंकों की संख्या वाला भी पढ़ाया जाएगा। रोमन अंक जानते हो, सब बेसिक में होता है। जैसे अगर मैंने संख्या लिख दिया आपका पांच, पांच लिख दिया, पांच फाइव, तो रोमन अंक में इसको ऐसे लिख सकते हैं। हम्म, अगर लिख दिया नौ, रोमन अंक में इसको ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, अगर आप रोमन अंक में अपनी गर्लफ्रेंड का नंबर लिख के रखेंगे, कोई पढ़ नहीं पाएगा क्या है वो, मीन्स हर कोई नहीं पढ़ पाएगा इतनी आसानी से। जैसे देखो ये नंबर है, इसको मैं रोमन में लिखूं, देखो नाइन सेवन नाइन थ्री, ये गर्लफ्रेंड का नंबर नहीं है मेरी, PVRstudy का नंबर है, गर्लफ्रेंड हमारी है ही नहीं है। समझ गए कि नहीं? चलो देखो इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे। रोमन अंक पढ़ाऊंगा अभी, उसमें देखिए उससे संबंधित नियम है ये। ठीक है, रोमन अंक कैसे, जैसे नाइन को लिखते हैं आई एक्स, सेवन को क्या लिखते हैं वी आई आई, नाइन को फिर आई एक्स, थ्री को ऐसे लिखेंगे, फोर को आप ऐसे लिखेंगे, एट को आप कैसे लिखेंगे ऐसे, फिर ऐसे। ये थोड़ा दूर दूर इसलिए लिख रहा हूं जिससे अंतर जाना ही पड़े। फिर फोर को क्या लिखेंगे आई वी आई वी, एट को आप लिखेंगे ऐसे ना। ठीक हो गया ना, रोमन अंक बन गया। रोमन अंक में जैसे देखिए, यहां समझना, यक्स लिखते हैं दस के लिए, हाँ, डबल यक्स लिखते हैं बीस के लिए, और ट्रिपल यक्स, ट्रिपल यक्स लिखते हैं किसके लिए, तीस के लिए। ए, रुक जा यार, ट्रिपल एक्स तीस के लिए लिखते हैं। लेकिन ध्यान रहे चालीस के लिए चार बार एक्स नहीं लिखते हैं, इसका भी नियम होता है, ये गलत है, ये गलत है। क्यों? यहाँ पे लिखा है ना, रोमन संकेत में क्या लिखा है, कोई भी संकेत अधिकतम ज्यादा से ज्यादा तीन बार दोहराया जा सकता है, तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जा सकता है। किसी संकेत की जितनी बार पुनरावृत्ति होती है, मीन्स रिपीट होता है, उसकी मान जो है उतना गुना बढ़ जाता है। जैसे अगर दस है, इसको हम एक बार और लिख देंगे तो इसका मान दस गुना बढ़ जाएगा, नहीं डबल हो जाएगा, दस गुना नहीं। जैसे दस है, दो बार एक्स एक्स लिख देंगे तो बीस हो जाएगा, तीन बार लिख देंगे तीस हो जाएगा, मतलब उतना उसमें जुड़ जाता है। ऐसा नहीं कहो कि दस को दो बार एक्स एक्स लिख दिया मतलब तो दस दमा सौ हो गया, नहीं। ये सब बेसिक मैथ है जनाब, सब जीरो लेवल है। आठ का गलत लिखा है मैंने, क्या होगा भाई? एक मिनट, आठ का गलत है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, वी और आई आई होगा ना यार, हाँ यार गलती हो गया, sorry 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 sorry. देखो आठ वाला, देखो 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 देखो, यही तो मिस्टेक हो जाता है ना कहीं कहीं, ध्यान देना। सात, देखो पांच धन तीन आठ होता है ना, तो पांच और ये आई आई रहेगा तीन बार, ये ये है आठ, ठीक है, four eight eight four four eight, ठीक है। आठ के लिए क्या होगा, वी और तीन बार ए आई, पांच तीन आठ ना, सही है ना, हम्म गुड, ठीक है। जैसे सात का होता है उसी क्रम में आठ का भी होता है, और ये सभी स्मॉल लेटर होते हैं, स्मॉल लेटर। अब कोई दिक्कत ना किसी को? अच्छा किया जी मिस्टर, क्या नाम है आपका? अ, सिमरन, आपने याद दिलाया, ठीक है, कभी कभी हो जाता है भूल चूक। अतुल नौ बजे चलेगी क्लास, रात में नौ बजे क्लास लगेगी, नौ बजे तो बहुत पुराना टाइम है, नौ बजे क्लास चलेगी। एक चीज और, ऐसे कैंडिडेट जिनको गणित सीखना है, गणित में कुछ भी नहीं आता है, ये नया बैच आया है। अगर आप चाहते हैं कि वो एक डेढ़ महीना में गणित सीख लें तो वो PVRstudy ऐप में क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, इनरोल कर सकते हैं। अभी इस बैच में पूरा डिस्काउंट मिल रहा है आपको, काफी लंबा वाला, मतलब समझ रहे हो, काफी भारी डिस्काउंट मिल रहा है, छूट मिल रही है। अगर अभी आप ज्वाइन करेंगे तो ये बैच दो तारीख से आया है, आज दो तारीख से, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है सभी को, नए साल में कुछ नया सीखें। ये बैच अभी दो तारीख से आया है, इसमें अभी भारी डिस्काउंट मिल रहा है, वन ट्रिपल नाइन इसकी फीस है पूरे वन ईयर के लिए, और ये सिर्फ और सिर्फ अभी फाइव हंड्रेड में मिल रहा है, वैलिड पूरे वन ईयर। नंबर कमेंट में दे दीजिए हमारे टीम के सपोर्ट वाले, जल्दी नंबर कमेंट करिए जिससे बच्चे कांटेक्ट करें। हाँ, और बाकी नंबर यहाँ नीचे दिख भी रहा है, देखो आप कमेंट भी कर दीजिए, बच्चे हमारे कम देखते हैं, इनको दिखता कम है थोड़ा थोड़ा, इसलिए ये नंबर है, दिख रहा नंबर ना, इस पे नोट करिए, व्हाट्सअप करिए या मैसेज करिए, कॉल करिए।
स्वीटी मेरी बात समझ में आ रही है? रामजीत यादव, मोहम्मद फयाज। तो मिलते हैं फिर रात के नौ बजे वाली क्लास में। ये क्लास का टाइम दोपहर दो बजे से है बच्चों, ठीक है, सुबह नौ बजे से भी। ये PVRstudy ऐप की स्पेशली क्लास है, अभी आपको यूट्यूब पे डेमो मिल रहा है। और हाँ, आपको फ्री में यूट्यूब पर विंटर बैच मिलती है, पूरा कंप्लीट कोर्स उसका मिलेगा, कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। अगर आप रेगुलर देखोगे, विंटर बैच फॉलो करोगे तो। विंटर बैच सप्ताह में दो दिन मंडे और ट्यूसडे को आती है, ठीक है। लेकिन अभी नया बैच आया इसलिए इस मंडे ट्यूसडे विंटर बैच नहीं चली, अगले मंडे चलेगी, मंडे ट्यूसडे। तो फिलहाल ठीक है, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत thank you आपको, ढेर सारा धन्यवाद। नीचे मैंने नंबर भी दिखा दिया था, कुछ बाकी तो है नहीं। आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है, मिलेंगे फिर। बहुत बहुत thank you आप सभी को देखने के लिए। अगर गणित में कुछ नहीं आता है तो आप उम्मीद करिए कि आपको गणित सिखाएंगे हम, पूरा पूरी गारंटी के साथ आपको गणित सिखाएंगे। कुछ कहना है किसी को, कुछ भी कहना होगा तो कमेंट करिएगा बाद में, ठीक है, कमेंट करिएगा, हम आपका रिस्पॉन्स करेंगे बाद में।